कितना दखल है कुमारी सेलजा का हर्याना की राजनिती में? जाके और ये अवाज भी उठाएंगे बहेंजी के नेतरितों में? बहन सेलजा जी तो परदान मंतरी बढ़ा दी जाया तो देश का बला जाया है और परदेश की मुख्य मंतरी बढ़ा दे इस परदेश की 36 बढ़ा दी सरव समाज इतनी खुछ और इतना न्याय मिलेगा कि सदा सदा के लिए बहन जी को याद अब हर समाज में वो लोग प्रिय की जब ता नहीं गुमब्हेगी तब तक कांग्रिस पार्टी को बहारी बहुमत नहीं मिलेगा आगा मैं वह हूँ अशुक्दास आप देख रहे हैं दली 10 तक आज तारीक है 24 सितंबर और भारती इतिहास को आप देखेंगी और खास तोरपे बहुजन समाज की इतिहास को तो 24 सितंबर की जो तारीख है वो काफी एहम है 24 सितंबर वो तारीख है जब समता सैनिक दल के स्थापना हुई थी 24 सितंबर वो तारीख है जब सत्यसोधक समाज के स्थापना हुई थी 24 सितंबर 1932 को ही पुना पैक्ट हुआ था जो कि बाबा साब ने कहा कि मजबूरी में उनको करना पड़ा था और जिस तरीके से तमाम घटना क्रम चला था भारती राजनिती में जो गांधी जी और डॉक्टर अमिर्कर के बीच में समझाता हुआ था बाबा साथ हुआ और बठाई दी गई है और यह उनकी कोठी है और तमाम उनके जो समर्थक हैं वह यहां पर पहुंचे हुए उनको बठाई देने के लिए ऐसे वक्त में जब 5 अक्टूबर को हर्याना में चुनाव है इसके ठीक पहले कुमारी से चुनाव परचार से मतलब चुनाव परचार मे है यह साफ साब बताता है कि भारतिया राजनिती और खास तरफ फे हर्याना की राजनिती में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है आरोप लग रहा है कि उनके समर्थकों को उस तरीके से टिकट नहीं गया उनको उनको जितना स्टेक मिलना चाहिए था दलित कम्रीटी के लोगों तो क्या प्रतिनधित्व मिला है कुमारी शायल जा पुना पैक्ट के जरिये तमाम हम इस मामने को टोलने की कोशिश करेंगे आप लोग कहां से हैं मैं करना से आया है तो आप लोग निश्चित तौर्पी यहां पे खर रहे हैं तो उनके सपोर्टर हैं आज इनका जन दिन है आप लोग निश्चित तौर्पीन को बताई देने के लिए हैं आज पूना पैक्ट भी साइन हुआ था 1932 में तो पूना पैक्ट का जो बाबा साब चाहते थी कि दलितों को प्रतिन्धित्व मिले राजनिती में और अभी जब बात हो रही है कि कुमारी शायल जा कि समर्थ प्रतिन्धित्व आज भी मिल पाया है नहीं मिल पाया है नहीं मिल पाया है इस्थेति क्या है अपका नाम बताते मेरे नाम राकेश रोकी है और मैं जी के साथ हम जुड़े हुए है तीन पीडियो का मेरा रिष्टा है बेंजी के साथ प्रिवार के साथ मैं कहना चाहूंगा कि जब तक दिलिस समाज या पिछड़े वरक के जो लोग है उनकी गयर राजनिती जड़े मजबूत नहीं होंगे तो तब तक मजबूत राजनिती नहीं कर सकते तो एक तरफ इस द courageous already माफिया इन तिन्हों से तो वह स्याइदा अध्याएज चल रही है कि नाराज है उनकी नराज्गी का हड़िया को चुनाव में कितना फर्क परेगा बिल्कुल चुनाव के करीब देखे लब कल जो आज तक पर बेंजी ने उसमें वह चीज़े क्लियर कर दी है कि वह आदरीनिया जो शीर सनेतर था हम से कोई राजगी नहीं है और बहुत जल चब्विस तारिक से बेंजी फिल्ड में प्रभाव भी है और लोक सुबा के शिनाव में आपने देखा विदा जहां जहां बेंजी आतरा ले करके गई थी जीत करके निकल के आई थी कितना दखल है कुमारी सेलजा का हर्याना की राज निती है अलग ही एक रुतबा है और पूरा दलिस समाज आज बेंजी की तरफ मनुवादियों ने बहुजनों की इतिहास को उनके नायकों को मिटा देने की तमाम कोशिशे की लेकिन अमबेटकरवादियों ने तमाम मुश्किलों को सह कर उसे जिन्दा रखा बहुजन कैलेंडर 225 के जरिये हमने भी बहुजनों के संघर्ज और इतिहास को सहेजने का काम किया है क्योंकि कैलेंडर सिर्फ तारीख नहीं बताते हैं इतिहास भी बताते हैं तो आज ही ओर्डर करिए दोज़र पत्चीस का बहुजन कैलेंडर, बुकिंग शुरू है, ओर्डर देने के लिए वाट्सप नमबर 9711666656 पर मैसेज करें, या दलित दस तक at the rate of gmail.com पर एमिल करें कुमारी शैलजा जी का कितना दखल है, हर्भयाना की राजनिति में और उनकी नाराजगी से कॉंगर्ज को कितना नुक्सान होगा अचांगर जी स्टेटमेंट आई है कल से, तो हर्याना में, पूरे हर्याना में फिर से हमारे दली सुमाज के लोग एक तरफा कॉंग्रेस को समर्थन कर रहे हैं और आने वाले टाइम में कॉंग्रेस की सरकार बनेगा 1990 में वो राजनीती में सक्रिय हुई थी तब से तकरिवन 35 साल पूरे हो गए इन सारे तीन दसकों में हर्याना की राजनीती गाफी बदली। लेकिन कुमारे शैल्जा जो बार-बार कह चुकी हैं कि प्रदेश में काम करना चाहती है।। उनको वो मुख्यमंतरीपर्द का चेहरा कॉंग्रेस पारटी ने क्यों नहीं बनाया है और दिक्कत कहा हां रही है कहीं कहीं हमने जैसा देखा है हम भे भी राजनीती में ग्रीब गरद से हुटे हैं कहीं न कहीं हमने भी देखा है कि दलितों की आवाज को दुबाया जा रहा है और हमारी अबादी हरियाना में बाइस पॉंट आ प्ँप के लगबग पहुंच चुकी है और लोगों के बीच में भावी मुख्या मंतरी के तोर पर सामने लाया जाए अच्छा हरियाना में एक बड़ी अबादी है दलित समाज की लेकिन वहां पे जो लंबे समय से मांग की जाती रही है कि समाज का आदमी सीम बने वो क्यों नहीं हो पाया दिक्कत कहा आद देखिए मैं अपना प्रिचे देदों सुरेश मातरशाम वालमी की हलका आदमपूर हिसार ऐसा है जाती है कि जाती नहीं यह फैक्ते काम करता है और जैसा कि आपने अभी देखा फिलहाल वरतमान समय में बहन जी ने एक नारा दिया था भी हम क्यों नहीं और उसका आसर आज आपने संग्ठित होकर लेकिन और बात बताईए आपने खुद कहा कि टिकट वित्रह में जिस तरीके से बात आई है तो आखिर जो नेत्रित्व है जो सेंटर लेवल पर है लागातार राहूल गांधी जी कहते रहे हैं कि हम रिप्रेजेंटेशन दिलाएंगे दलीतों को वी सी संग्ठित हुआ कहीं और जो आपने कहा उस बात से मैं पूर्ण रूप से सहमत हूं और हम आई सीशी में दस जन पत्थवे जाके और यह अवाज भी उठाएंगे बहेंजी के नेत्रितों में असर अपना परिश्यत मैं बाई राम सिंग पूरो जिला परमुग मेंदर एक् समाज तक क्यों नहीं मिल पाया है हरियाना की राजनीते में इसी समाज को तो बहुत पिछे रखा गया और पूरे समाज को च्छतिस ब्रादरी इस राज से भी और पहले भी दुखी थी और जब तक इमानदार सच्चा जनता का हितेशी नेता जब तक मुक्य मंतरी नहीं ब बहन सेल जाजी तो परदान मंतरी बढ़ा दी जाए तो देश का बला जाए और पर परदेश की मुक्खे मंतरी बढ़ा दे इस परदेश की च्छतिस ब्रादी सर्व समाज इतनी खुष और इतना न्याय मिलेगा कि सदा सदा के लिए बहन जी को या हर समाज में वो लोग प विरादरियों में वो समान रूप से मेरा सवाल आ जाने दिजे फिर आप अपनी बात कहिएगा समान रूप से जब लोग प्रिये हैं तो भी जो एक बयान आया था रहा चलते जिसको लिके काफी देशवर में बाद वात तो तमाम दलिल संगठनों ने ने नेताओं ने जो क को भी बात थी और दलित की नेता ने यह पूरे शतिश व्रादरी नेता हम मेरा नाम राज श्वाच गौर्फुर से मौ जाट समाज से लिंग करता हूं और फत्यवाज इस्टी के अंदर मैडम नहीं तिनों टिक्टे वांटी है और तिन्नों के तिनों टिक्टे मैडम को ज कोई बात नहीं है जाट समाज मेडम के साथ में है और पूरी कॉंग्रेश के साथ में है और यासा कभी भी कहीं भी नहीं है लगी कीशी प्रकार में को इन देखी गई हो कुछ टिक्टों की बात है तो होते हैं जो मतलब उन्हें का फीड़बैक सही नहीं है इसलिए को टिक सीटों की स्थिए जो है साथ से पैसेंट सीटे कॉंग्रेश पर की जीतने के favor में हैं और मिजोर्टी जाएगे तो देखना कि इस खॉठी को पर बें पटाकर बजेंगे और डॉल बजेगा तो कहीं ना कहीं यह तमाम राजनितिक जब तक अर्याना के नबे विद्याल तारीक को लास्ट मिटिंग की थी उन्होंने फिर 26 को उतरेंगी बीच में पंदरा दिन का गैप आता है इस पंदरा दिनों में कॉंग्रेस का नुकसान हो गया क्या बहुत बड़ा नुकसान हुआ है जितने भी चैते थे वह सुप चाप बैठें जिस दिन निकल जाए पूरे हरियाना में बीजेपी साफ हो जाएगी और कांग्रेस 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 ही रह जाएगी पूरी एक तरफा तो यह जो 26 तारीक से बात हो रही है कि फिर से मैदान में उतरेंगी तो फिर जो डैमेज हुए वह कंट्रोल हो पाए मैंज हो जाएगा आगर हाई कमाल से नु छोड़ेंगे आई कमान जाएगा तो तो तमाम समर्थक हैं जो कुमारी शेलजा जी को जो बधाई देने के लिए जन दिन की यहां पी कठा हुए हैं और समर्थक बीच में बेहन जी के नाम से लुक्तिया हैं तो अलग-अलग बाते आ रही हैं लेकिन यह साफ है कि कुमारी श अगर वो जल्दी से चुना मैदान में फिर नहीं उतरती हैं तो कॉंग्रिस को कहीं ना कहीं भुगतना पड़ेगा लेकिन अब बात आ रही है कि 26 तारीक से 26 सितंबर से मैदान में उतरने वाली हैं अब देखना है कि मामला कि इतना शौट आउट हो पाता है लेकिन जो सव नतिक दल कहीं ना कहीं उन्हें बहला रहे हैं और अपने पाले में रखने के लिए तमाम चाले चली जा रही है देखते रही है दली दस्तक कुमारी शेलजा के अवास से 67 साउथ हवे नियुस में शुक्दास दली दस्तक